Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके लेकर आई हूँ एक चाट की रेसिपी जो कि है मटर और आलू की चाट। हमने इसे बहुत ही सिंपल और इजी तरीके से बनाया है। इसमें आपको सारे टेस्ट मिलेंगे। जैसा स्ट्रीट पर ये मिलती है ना, वैसा ही इसको हमने बनाया है। आप इसे अपने घर पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और सर्दियों के दिन में तो जब मन करता है ना कुछ चाट, कुछ चटपटा खाने का, तो इसमें आपको तीखा, खट्टा, मीठा, चटपटा, मसालेदार सारे टेस्ट मिलने वाले हैं। और यदि आपको मेरे आज की मटर की चाट की रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक करना ना भूलें। ज़्यादा से ज़्यादा आप इसे शेयर कीजिए और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कीजिए। तो सबसे पहले यहाँ हमने दो कप मटर ली थी जिसे हमने रात भर के लिए भिगो के रखा था। ये देखिए अच्छे से फूल गई है। अब इसको हम चार से पाँच बार और अच्छे से धो लेते हैं, फिर हम इसको बॉईल करने के लिए रखेंगे। तो बॉईल करने के लिए हमने प्रेशर कुकर लिया है और इसमें हम डालेंगे पानी। तो यहाँ हमने इसमें दो ग्लास पानी डाला है। पानी कम पड़ता है तो फिर आप बाद में और ले सकते हैं। यहाँ लेंगे स्वाद अनुसार नमक और कलर के हिसाब से आपको थोड़ी सी हल्दी लेनी है और एक से दो पिंच आपको बेकिंग सोडा लेना है। इससे ये मटर जल्दी उबल जाते हैं, वरना काफ़ी टाइम लगता है। आपको इसमें चार से पाँच सीटी लगानी है, हो जाएगी, नहीं होती तो फिर आप एक दो और एक्स्ट्रा लगा सकते हो। ये कच्चे आलू हैं जिसे हमने छीलकर पानी में डाल के रखा है ताकि ये काले ना पड़े। इसको हम कट करके तैयार कर लेते हैं। इसको आपको बहुत ज़्यादा थिक नहीं काटना है। कई लोग इस चाट में उबले हुए आलू का यूज़ करते हैं, लेकिन यदि आप फ्राइड आलू को यूज़ करेंगे तो उसका टेस्ट उबले हुए आलू से ज़्यादा अच्छा आता है। और इन आलूओं में हम अलग से मसाला भी मिलाएंगे तो वो भी टेस्ट को प्लस करता है। तो ये प्रोसेस आप फॉलो करना। आलू हमने काट कर तैयार कर लिए हैं। अब इसको हम तीन से चार बार अच्छे से धो लेते हैं और इसका पानी अलग कर देंगे। हमें इसको फ्राई करना है। तो यहाँ पर हम कढ़ाई में लेंगे ऑयल। ये डीप फ्राई होता है, लेकिन आपको फिर भी बहुत ज़्यादा ऑयल लेने की ज़रूरत नहीं है। जब ये अच्छे से गर्म हो जाए ना, फिर आप आलू डालना। जब आप गर्म ऑयल में भी आलू डालते हैं ना, तो जो टेम्परेचर होता है वो कम हो जाता है। तो स्टार्टिंग में जब तक आप आलू डाल रहे हैं तब तक फ्लेम को फुल रखिएगा और आलू डालने के बाद में थोड़ी देर बाद आप फ्लेम को मीडियम कर देना। सबसे पहले आलू को पकने देना। बीच-बीच में आप इसको चलाते रहें। आलू को ओवर कुक नहीं करना है। जैसे ही आलू पक जाए ना, आपको फ्लेम को फुल करना है। देखिए सबसे पहले आपको आलू को पकाना रहता है, फिर उसको क्रिस्पी करना है। क्रिस्पी करने के लिए आलू पकने के बाद में फुल कर दोगे तो आलू अच्छे से क्रिस्पी होता है। बिना किसी कॉर्नफ्लावर या चावल के आटे के आलू क्रिस्पी होता है। ये प्रोसेस रहता है। आलू हमारा पक गया है। अब आपको फ्लेम को फुल कर देनी है और इसको अच्छे से क्रिस्पी गोल्डन होने तक फ्राई होने देना।
आलू ज़्यादा बड़े पीसेस में रहेंगे ना तो वो इतनी क्रिस्पी नहीं होंगे। रिज़ल्ट आता है जब आलू के पीसेस छोटे रहते हैं ना तो ज़्यादा अच्छा रिज़ल्ट आता है। बीच बीच में चलाते रहें तो यहाँ आप देख सकते हैं आलू का कितना अच्छा कलर आ गया है। ये अच्छे से सिक कर तैयार हो गए हैं, इन्हें हम निकाल लेते हैं। तो यहाँ हम इन आलूओं को इस बाउल में निकाल लेते हैं। अब आपको आलू में डालना है स्वाद अनुसार नमक, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, यह इसमें जाएगा चाट मसाला। और देखिए चाट मसाला में नमक होता है तो फिर जो नमक है वो आप उसी हिसाब से डालें। भुना हुआ ज़ीरा पाउडर। अब आप चाहें तो स्पून से, चाहें तो इसे ऐसे ही टॉस कर सकते हैं, मिक्स कर सकते हैं अच्छे से। मसाले इस पर अच्छे से कोट हो जाएंगे। तो यहाँ ही तैयार हो गए हैं हमारे चटपटे मसालेदार आलू, जो कि चाट के साथ में बहुत ही टेस्टी लगेंगे। यहाँ एक साइड में कर देते हैं और मटर चेक कर लेते हैं। तो मटर हमारी अच्छे से हो गई है, ये इस तरीके से आप चेक कर सकते हैं। और अब यहाँ पर हमने एक पैन लिया है, पैन में आपको लेना है एक बड़ा चम्मच ऑयल। ऑयल जैसे ही गर्म हो जाए इसमें आपको लेना है आधा चम्मच जीरा। इसे आपको थोड़ा सा भुनने देना है। तो यहाँ ये जीरा हमारा हल्का सा भुन गया है। फ्लेम को आप मीडियम टू लो कर देना और जो उबले हुए मटर हैं वो हम इसमें डाल देते हैं। यदि आपको लगता है पानी कम है तो फिर आप इसमें गर्म पानी करके ऐड कर सकते हैं, नॉर्मल नहीं करना, वो टेस्ट ख़राब कर देगा। लाल मिर्च पाउडर, तो यहाँ पर थोड़ा सा लाल मिर्च और डाल देते हैं, थोड़ा सा इसको चटपटा बनाने के लिए। अब आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच आमचूर पाउडर इसमें हम डालेंगे और एक चौथाई चम्मच जितना हमने लिया है काला नमक, क्योंकि सफ़ेद नमक उबालते वक्त डाला था तो उसी हिसाब से लें। और थोड़ा सा गरम मसाला, भुना हुआ ज़ीरा पाउडर और ये एक टमाटर लिया है जिसे हम कट करके इसमें डाल देंगे। टमाटर आपको इसमें ऐसे ही डालना होता है, टमाटर को अलग से पकाने की ज़रूरत नहीं है, ना ही कच्चेपन का टेस्ट आता है। चाट में टमाटर ऐसे ही डलता है और ना ही इसको बारीक काटने की ज़रूरत होती है, आप इसे रफली ऐसे ही काट के भी डाल सकते हैं। यदि आप यहाँ पर टमाटर यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो फिर आप यहाँ पर इमली का पानी ले सकते हैं। तो यहाँ पर टमाटर हमने इस तरीके से रफली काट कर डाल दिया है। फ्लेम को मीडियम टू लो ही रखना। और यहाँ पर ये हमने लिया है हरी मिर्च, ये भी ऐसे ही रफली काट कर आपको डाल देनी है। तो मैंने एक हरी मिर्च ली है, बाकी अपने तीखेपन के हिसाब से जितना आपको पसंद है, एक दो या तीन भी ले सकते हैं। अब डालेंगे इसमें फ्रेश बारीक कटा हुआ हरा धनिया और ये थोड़ा सा नींबू का रस। फ्लेम को अब हमने कर दिया है मीडियम टू हाई।
और अब इन चीज़ों को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। अब देखिए, आपको इसे बहुत ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं होती है, बस इसको मिक्स करना है और तीन चार मिनट तक मीडियम टू हाई फ्लेम पर ही आपको इसे पकाना है। जो मसाले हमने यूज़ किए हैं वही मसाले आपको यूज़ करने हैं। बस क्वांटिटी जितना बना रहे हो आप उस हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। बाकी आपके किचन के रेगुलर मसाले हैं तो आपको बाहर से कुछ नहीं लाना है। तो यहाँ पर ये आपको अभी जैसे दिख रहा है, इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी है, ठंडा होने के बाद में ठीक हो जाएगी। तो ज़्यादा आपको इसे इसमें नहीं पकाना है। मान लीजिए पानी कम रहता है तो फिर आप अभी भी या फिर इसमें डालने से पहले भी आप इसमें गर्म पानी ऐड कर सकते हैं। तो ये मटर बनकर तैयार हो गई है। यहाँ पर देखिए ये दो तरह की चटनी है, हरी वाली चटनी इसका और जो आमचूर की पाउडर की बनाती हूँ मैं ये वाली खट्टी मीठी चटनी। इन दोनों का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दूँगी, आप देख सकते हैं। ये तो आज मैंने सुबह ही बनाई है फ्रेश, कि ख़राब नहीं होती है। आप इसे साल भर तक फ्रिज में स्टोर करके रखो ना, ये वैसी ही रहती है। ये दस मिनट में बन जाती है और पूरी साल के लिए स्टोर कर सकते हो। तो मसाले में आपको चाहिए लाल मिर्च पाउडर, चाट मसाला, जीरा पाउडर, सफ़ेद नमक और काला नमक। मसाले लास्ट में डालते हैं चाट के ऊपर। अब यहाँ हम चाट बनाना शुरू करते हैं। तो ये हमने दोने लिए हैं, आप प्लेट ले सकते हो, कटोरी ले सकते हो, बाकी मेरे पास में था तो मैंने ये ले लिया है। मटर दोने में डाल दी है। अब यहाँ पर डालेंगे फ्राई मसालेदार आलू। यदि आप प्याज खाते हैं तो फिर आप यहाँ पर प्याज को कट करके भी डाल सकते हैं। यहाँ हमने ये टमाटर रखा है कट करके, वो हमने डाल दिया है। और ये है हरी वाली तीखी खट्टी चटनी, ये इसके ऊपर डाल देते हैं। तो ये तो आप अपने हिसाब से कर सकते हैं, किसी को हरी चटनी पसंद होती है, खट्टी मीठी वाली नहीं पसंद होती है, या फिर किसी को दोनों पसंद होती है, तो ये आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। तो ये खट्टी मीठी चटनी भी इसके ऊपर डाल दी है। अब डालेंगे हम इसके ऊपर हरी मिर्च, तो थोड़ी थोड़ी सी हरी मिर्च डाल दी है और इसके ऊपर इसमें जाएगा लास्ट में हरा धनिया और मसाले सबसे लास्ट में डालना, वो दिखने में थोड़ा अच्छा लगता है। तो ये है सफ़ेद नमक और काला नमक और ये लाल मिर्च पाउडर और अब जाएगा इसमें चाट मसाला। मसाले डल गए हैं, लास्ट में डालेंगे थोड़ा थोड़ा नींबू का रस। तो यहाँ ये हमारी matar ki chaat बनकर तैयार हो गई है। इस चाट को आप अपने घर पर बनाएंगे ना, बहुत पसंद आएगी सबको। जो मसाले यूज़ किए हैं, कुछ भी एक्स्ट्रा मेहनत नहीं करनी है। मसाले आपके किचन के रेगुलर मसाले हैं।
स्टेप्स हैं, जैसे कि इसमें हमने जो आलू यूज़ किए हैं वो तरीका, जो हमने मटर बनाए हैं वो तरीका। तो कुछ चीज़ें चेंज करने से ना चाट का टेस्ट और प्लस हो जाता है। आप इस चाट की रेसिपी को इस सर्दी में अपने घर पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। यदि आपको मेरी आज की चाट की रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक करना ना भूलें, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और चैनल पर नए हैं, आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो जब मैं अपलोड करूँगी तो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सके। और इसके अलावा भी मेरे चैनल पर काफ़ी सारी चाट की रेसिपी है, आप वो देख सकते हैं। मार्केट में बनी चाट और घर में बनी चाट दोनों में फ़र्क रहता है। आप जब घर पर बनाएंगे ना तो मार्केट से वो कई गुना ज़्यादा टेस्टी बनती है। ज़रूर ट्राई कीजिएगा। Thank you.